हेलो गाइज मैं हूँ प्रीती और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल IQ Students Point जैसे कि आप सब जानते हो कि जो थर्ड यर के स्टुडेंट्स हैं उनका रिजल्ट अब आ चुका है और ऐसे में बहुत से स्टुडेंट्स ने अपने आगे की फॉदर स्टुडी के लिए अपलाई किया होगा बहुत लोगों को जॉब के लिए जॉब की नीड होगी तो जॉब के लिए बहुत लोगों ने अपलाई किया होगा बट आप जानते हो कि आप आगे कुछ भी process continue करते हो चाहे job continue करो या फिर आगे की study continue करो आप लोग के लिए जो certificate है आपके due की तरफ से वो mandatory हो जाता है लेकिन एक बात ये भी है कि जो due की तरफ से proper certificate दिया जाता है वो तीन साल बाद issue होता है जो degree होती है आप लोग की वो तीन years के बाद दिया जाता है आपको ठीक है after the three years आपको आपकी डिग्री प्रोवाइड कर दी जाती है तो SOL क्या करता है आपको प्रोविजनल सर्टिफिकेट प्रोवाइड करता है जिसके बहाफ पर आपने आगे की study continue कर सकते हो आगे के लिए अपने job के लिए apply कर सकते हो अपन लॉग इन करने के बाद कुछ ऐसा interface होगा आपके screen पे आपको यहाँ student पे click करना है इस पे click करके student पे जो आप click करेंगे नीचे scroll करना है यहाँ देखिए प्रोविजनल सर्टिफिकेट का एक option शो हो रहा होगा आपको उस पे आप click कर दोगे उस पे click करके सबसे पहले आपक को session सेलेक्ट करना है कि कौन से session में आपका result आया है तो 2019-2020 आप लोगों को select कर लेना है यहाँ पे select कर लिया आपने अपना S.O.L. roll numbers यहाँ पे fill करोगे S.O.L. roll number आप सबको पता होगा आपके i-card पे mention होता है यह देखे यह आपका i-card है और यहाँ पे आपका S.O.L. roll number मेंशन होता है तो यहीं से आपको अपना S.O.L. roll number जो है वो यहाँ पे लिख लेना है और उसके बाद आपको अपना examination roll number फिल करना है examination roll number जो है वो आप देखिए जब आप अपने dashboard पर जाओगे यहाँ my account पर आपको क्लिक करना है my account पर क्लिक करके नीचे देखिए exam roll number को option आप इस पर क्लिक करोगे तो आपका examination roll number जो है वो आपको शो हो जाएगा तो वो आप यहाँ पर फिल कर लोगे यह सारे details फिल करने के इसे बाद आपको यहाँ työपे क्लिक कर देना है जब अप यूपे क्लिक कर दोगे तो आपका जो provision certificate है वो डाउनलोड हो जाएगा अब कुछ students को यहाँ पर प्रॉबलम आ रही है कि उनका जो professional certificate है बो डाउनलोड हो पा रहा है उनका ऐसा elnth तो इसमें पैनिक करने। नहीं हैं क्योंकि अभी आप लोगों का रिजल्ट तुरन्ट डिक्लेयर ही हुआै कुछ दीन हुए हैं तो हो सकता है आपका जो प्रोवेजनल सर्टिफिकेट नहीं हो इस तरब से राивает जैसे ही सभी स्टून्स का प्रोविजनल सर्टिफिकेट जनरेट हो जाएगा मैं अगें ट्राइ करूँगी कि आप लोगों को अगें इन्फॉर्म कर सकूँ ठीक है, आज की वीडियो में बस इतना ही थैंक्स फॉर दर वाचिंग दिस एंड बेस्ट फ लुक आल गाईज